हेलो दोस्तों, नमस्कार। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Exam Master चैनल में। और ये जो टॉपिक है ये थोड़ा सा स्टडी से हटके है, ये आपके कैरियर से रिलेटेड है। जो लोग बीएड ऑलरेडी कर चुके हैं और जो आगे सोच रहे हैं बीएड करने के लिए, दोनों लोगों के लिए मैं बताना चाहूँगा बीएड करने के फायदे या बीटीसी करने के फायदे। बीटीसी किए हैं तो कहाँ टीचर बनेंगे। बीएड देखिए, बहुत लोग बीएड कर लेते हैं जिनके पास बीएड की डिग्री, बस उनका टारगेट रहता है टेट सी टेट, और टेट सी टेट पास करके हम बन जाएंगे टीचर। मतलब एक दो चीजें उन्हें पता है, लेकिन बीएड करने का ओवरऑल क्या फायदा है, कहां कहां ज्वाइनिंग हो सकती है थ्रू द बीएड, ये सबको जानकारी नहीं रहती। फिर जानकारी रहती तो कहां का फॉर्म कब आया और कब कैसे बीएड मांगा, ये जो है आप लोग नहीं जानते। तो यहां पर आज एकदम क्लियर होने वाला है कि बीएड करके आप कहां कहां जॉब ले सकते हैं। एक चीज जान लीजिए आप, मैं आपको बताना चाहूंगा कि बीएड जो है ये एक ऐसी डिग्री है जिसमें आप दुनिया में कहीं भी टीचर बनता है, ठीक है, कोई भी टीचर बनता है उसमें जो है बीएड लेता है, ठीक है। बीएड करने का फायदा ये है, सबसे बड़ी बात, कि आप कक्षा एक से पाँच, छः से आठ, नौ, दस, यहां तक बीएड की लिमिट है। यानी कक्षा एक से लेकर के दस तक इन एवरी स्टेट, यानी भारत के अंदर किसी भी राज्य में किसी भी लेवल पर, चाहे वो स्टेट लेवल पर राजकीय हो, एडेड हो या केवीएस हो, नवोदय हो, है ना, या फिर आपका जो है तिब्बती स्कूल हो, आर्मी स्कूल हो, इन सब में जो अध्यापक बनते हैं वो बीएड के थ्रू ही बनते हैं, ये जान लीजिए। कक्षा एक से पांच में भी अब बीएड को वैलिड कर दिया गया है। तो जैसे स्टेट में कौन-कौन सी सरकारी नौकरी है, राज्य में जिस राज्य से आप बीएड हैं और आपकी बीएड की डिग्री ओवरऑल पूरे भारत में मान्य होती है, याद रखिए। तो स्टेट लेवल पर आपने देखा होगा कि कुछ ऐसे एडेड स्कूल हैं जो मैनेजमेंट के अंतर्गत तो आते हैं, लेकिन इनको सरकार से सहायता प्राप्त है, वहां पे जो टीचर हैं वो सरकारी हैं, है ना। आपने फिर देखा होगा कि आपके गांव में आस पड़ोस में सरकारी प्राथमिक विद्यालय हैं, जूनियर माध्यमिक हैं, कुछ माध्यमिक है, और कहीं-कहीं आप देखेंगे कि राजकीय विद्यालय भी हैं, है ना। जीआईसी सुना होगा आप लोगों ने, तो जीआईसी का जो टीचर होता है, है ना, जीआईसी एलटी, एलटी जीआईसी, है ना, ये तो ये सारे टीचर जो है बीएड के थ्रू बनते हैं। अभी एलटी ग्रेड की वैकेंसी भी आई थी अलग-अलग विषय के लिए, कक्षा नौ दस के लिए राजकीय टीचर की, है ना, तो वहां पर भी बीएड के थ्रू आप फॉर्म डाल सकते हैं। केंद्रीय विद्यालय में जो टीचर बनते हैं बीएड के थ्रू फॉर्म डाल सकते हैं। टीजीटी पीजीटी दो पद होता है, तो जहां पर पीजीटी आता है, वहाँ पर बीएड के साथ साथ एमए का होना भी ज़रूरी है। यानी पोस्ट ग्रेजुएशन में अगर आप जाना चाहते हैं देन आपको बीएड तो हो, साथ ही साथ आपका एमए है। तो जो लोग बीएड करें उनसे मैं कहना चाहूँगा कि आप लोग एमए भी ज़रूर करें, है ना, क्योंकि अगर आप एमए के साथ बीएड है, क्या बीएड करने के बाद नौकरी कंफर्म होती है? बहुत लोगों का सवाल ये भी रहता है कि सर बीएड करने के बाद क्या नौकरी कंफर्म है? तो आज के समय में थोड़ा कठिन है, लेकिन जो अच्छा खासा पढ़ता लिखता है तो नौकरी तो वही पाता है, यानी नौकरी पाने के लिए बीएड जरूरी है। लेकिन बीएड करने के बाद ये जरूरी नहीं कि नौकरी मिल ही जाए, लेकिन नौकरी मिलने के लिए, अध्यापक बनने के लिए बीएड जरूरी है। और सोने पे सुहागा तब माना जाता है जब आप बीएड के साथ साथ एमए भी हो। तो बहुत सारे लोग एंट्रेंस दे रहे हैं, बहुत सारे लोग सोच रहे हैं कि बीएड करने के बाद क्या। तो बीएड करने के बाद सबसे पहला टारगेट आपका होना चाहिए कि आप टेट और सीटेट दोनों लेवल का क्वालिफाई करो, ठीक है। अब तो जो है टीजीटी पीजीटी में भी टेट सीटेट लेगा, यानी कक्षा 9 से लेकर के 12 तक का अगर आपको अध्यापक बनना है तो यहाँ पर भी आपको टेट सीटेट देना होगा। तो अब तो बीएड का स्कोप और बढ़ गया है। अब आने वाले समय में बीएड को नौकरी ज्यादा मिलेगी। बीटीसी बस केवल कक्षा 1 से 5, और जिस तरह से अब नई शिक्षा नीति में लेवल बना है उसमें मुझे जहां तक लगता है कि 1 से 5 और 6 से 8 तक के लिए एलिजिबल होगा बीटीसी। बाकी 9-10 के लिए अब बीएड को कर दिया जाएगा टेट सीटेट के थ्रू, है ना। बिना टेट सीटेट पास किए अब कहीं भी देश के किसी भी कोने में या स्टेट में अब टीचर बनने की जो संभावना है वो नहीं होगी। यहाँ पर दो भर्तियों को अगर हम छोड़ दें, आने वाली 5000 वैकेंसी जो एडेड में आ रही है, 5000 एडेड वैकेंसी और 55,000 प्राइमरी वैकेंसी को छोड़ दें, 50,000 या 55,000 कह लो, इन दोनों वैकेंसी को छोड़ने के बाद नई शिक्षा नीति में जो वैकेंसी आएंगे उनमें टेट सीटेट अनिवार्य रहेगा। हालांकि इसमें भी टेट सीटेट अनिवार्य है, ठीक है, लेकिन आगे चल के डेमो इंटरव्यू भी आपको फेस करना पड़ेगा, जैसा कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी में साफ-साफ लिखा गया। तो आप में से जितने भी विद्यार्थी बीएड करने की सोच रहे हैं, आप बीएड किए हुए बैठे हैं, आप में से कितने लोग ईमानदारी से बताइए कभी केवीएस का फॉर्म डाले हैं, कभी नवोदय का फॉर्म डाले हैं, आर्मी पब्लिक स्कूल का फॉर्म डाला है, तिब्बती का फॉर्म डाला है? नहीं डाला ना। क्यों नहीं डाला? क्योंकि जानकारी नहीं है कि हमारे पास। आप लोग सोचते कि बस राज्य सरकार वैकेंसी लाएगी टीचर की और हम उसमें डाल देंगे, हो जाएगा। ऐसा नहीं होता, ठीक है। आपको अलग-अलग जगह अलग-अलग स्टेट में प्रयास करना चाहिए। अलग स्टेट में Delhi D triple S B में प्रयास करना चाहिए। बहुत लोग उसी का फॉर्म नहीं डालते हैं, आप दिल्ली में टीचर बन सकते हैं। भाई नौकरी करनी है, पचास साठ हज़ार पैंसठ हज़ार तनख्वाह है D, D triple S B वगैरह की, तो अब इतना बढ़िया व्यापक स्तर पर नौकरी करनी है, लाइफ सेटल करना है, तो ये चीज़ें तो आपको सोचना चाहिए ना कि हम कहाँ कहाँ फॉर्म डाल सकते हैं। तो कुल मिला करके आप अगर बी एड करते हैं तो टीचिंग क्षेत्र में कक्षा एक से लेकर के दस तक हर जगह बीएड माँगता है। तो आपके लिए स्कोप तो बहुत ज़्यादा है। K V S N V S तिब्बती D triple S B Navodaya, राज्य सरकार L T G I C T G T P G T आप कहीं भी फॉर्म डाल करके टीचर बन सकते हैं। आपके लिए इतनी सारी अपॉर्चुनिटी है, इतने सारे मौके हैं। बीएड के साथ एमए है तब तो और बढ़िया है, सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन है तब तो बहुत ही बढ़िया है। तो अध्यापक वही बनता है जो इन सारी चीज़ों में परफेक्ट होता है। तो बीएड का जो स्कोप है वो बहुत ज़्यादा है। लेकिन अभी तक आपको जानकारी थी कि आप केवल बीएड कर लिए या एमए कर लिए टीजीटी पीजीटी डाल देते थे। अभी पिछले साल से उनहत्तर हज़ार और अड़सठ हज़ार पाँच सौ वैकेंसी। इसके अलावा तो आप लोग कहीं हाथ पैर नहीं आजमाए होंगे। तो अब आपको ज़रूरत है कि आप केंद्रीय लेवल पर भी जो है हाथ पैर फैलाइए। क्यों? क्योंकि दुनिया बड़ी हो रही है और आप कब तक जो है कुएँ के मेढक बन के बैठे रहेंगे। आपको दूसरे स्टेट में नौकरी मिलती है तो देन गो फॉर इट, है ना। बेरोजगारी बहुत है, कहीं भी पचास साठ पैंसठ हजार का सेटलमेंट होता है नौकरी का तो ज़रूर उसे अपनाइए। और ये थ्रू पॉसिबल होगा कि आपके पास बीएड की डिग्री हो, टेट सी टेट आप क्वालिफाई हो, टारगेट है ना, कम से कम सी टेट अगर क्वालिफाई होते हैं तो ओवरऑल इंडिया लेवल पर आप जो है एलिजिबल हो जाते हैं कहीं भी। मतलब केवीएस में भी मांगेगा, नवोदय में भी मांगेगा, हर जगह सी टेट माँगता है। फिर वहाँ पर यूपी टेट की उतनी ज़्यादा वैल्यू नहीं रह जाती। हालाँकि अदर स्टेट के भी अपने अपने टेट होते हैं, वहाँ भी आप दूसरे स्टेट के जैसे MP TET, Bihar TET, Jharkhand TET, Chhattisgarh TET, Rajasthan TET, इनको भी आप डाल करके वहाँ पे नौकरी पा सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं जो आपको बीएड के थ्रू आनी है। तो बीएड डिग्री जो है टीचिंग का, उसका अगर मैं कहूँ तो रीढ़ की हड्डी है। बिना बीएड के टीचर बनना मतलब 10%, लेकिन अगर आपके पास बीएड की डिग्री है तो 90% चांस। बिना बीएड के 10% यानी एमए के थ्रू पीजीटी में आप कहाँ कहाँ अप्लाई करोगे, लेकिन अगर आपके पास बीएड है तो आपके पास 90% चांस बन जाता है हर वैकेंसी में घुसने का। तो ये सारे फायदे होते हैं। अब अगर आपका बीएड से रिलेटेड या बीटीसी से रिलेटेड कोई कंफ्यूजन है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हो, आपके कमेंट का जवाब मिलेगा। चैनल सब्सक्राइब कर लो टेट सी टेट SUPERTET की तैयारी के लिए, और ये व्हाट्सअप नंबर है, ऐड हो जाओ, अपना नाम जिला का नाम लिख के भेज के। तो thank you so much, bye bye, take care.